Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. Video हम डिस्कस करने वाले हैं हम गुड गवर्नेंस, सुशासन, दोनों ही लैंग्वेज में डिस्कस करेंगे। पहले भी ये टॉपिक अपलोडेड है लेकिन सिर्फ इंग्लिश में था, इस बार दोनों में ही ये टॉपिक आपका अपलोड होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको IGNOU की हेल्प बुक्स चाहिए तो उसके बारे में जो डिटेल है वो डिस्क्रिप्शन में है, जो आप खरीद सकते हैं, जिसमें आपको 50% का और उसके अलावा 10% का और मेरे कूपन कोड का इस्तेमाल करने के बाद आपको 5% का और डिस्काउंट मिलेगा। तो लिंक की जो है वो डिस्क्रिप्शन में है और सारी डिटेल्स भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड गवर्नेंस का मतलब क्या है? गवर्नेंस का मतलब क्या होता है? शासन करना। गुड का मतलब क्या हो गया? अच्छा, सुशासन मतलब अच्छे तरीके से शासन करना। भाई जो भी गवर्नमेंट है रूलिंग में, जो भी गवर्नमेंट है वो अच्छी तरीके से शासन का। अब अच्छी तरीके के शासन का मतलब क्या है कि जो करप्शन है, भ्रष्टाचार है, वो कम हो, और जो माइनॉरिटीज़ हैं, भाई ऐसे लोग, ऐसी जातियाँ जिनकी आबादी कम है, उनका भी ओपिनियन लिया जाए। ये नहीं कि जिनकी आबादी ज़्यादा है, जिन जाति की या हम बोले जिन क्लासेस की, उनके, उनके जो है, उनकी मेजॉरिटी है तो उन्हीं से जो है ओपिनियन लिए जा रहे हैं किसी भी डिसीजन को लेके। तो सभी को अधिकार होना चाहिए। जैसे हम यहाँ वोट का, वोट के बारे में बोल की बात के, के बारे में बात कर सकते हैं, वोटिंग। भाई वोटिंग जब हम इलेक्शन होता है तो उसमें सभी जो है वोट कर सकते हैं। ये नहीं कि सिर्फ रिच क्लास के लोग हैं वही जो है वोट कर सकते हैं, पुअर क्लास में जिन भी लोगों का क्या बना हुआ है, वोटर आईडी बना हुआ है, वो एलिजिबल होते हैं किसके लिए, वोट देने के लिए। इसमें ये मैटर नहीं करता कि आपके, आप कौन से रिलीजन से हैं, ठीक है, कौन सी आपकी कास्ट है, आप कौन सी क्लास से बिलोंग करते हैं। तो गुड गवर्नेंस यही है कि सभी को एक साथ लेके चलना, आप चाहे वो माइनॉरिटीज़ में या मेजॉरिटीज़ में है, ठीक है, सभी की वॉइस सुनना, जो लोग उत्पीड़ित लोग हैं उनकी बातों को सुनना, भाई जो भी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है, कोई नीति बनाई जा रही है तो उनसे पूछना, भाई उन्होंने वो चीज़ सफ़र की है तो कि भाई आपको क्या चाहिए। अगर हम उससे रिलेटेड कोई वो पॉलिसी बना रहे हैं, किसी के साथ कोई भाई आ, कि कोई हादसा हुआ है, ठीक है, किसी कम्युनिटी के साथ, तो कुछ कोई पॉलिसी बनाई जा रही है किसी भी चीज़ को लेकर, तो इस चीज़ में कैसे सुधार ला सकते हैं, उनका भी ओपिनियन लेना, ठीक है। अब बात करते हैं इसके फीचर्स की, या हम बोले करेक्टरिस्टिक या प्रिंसिपल। अगर एग्जाम में ऐसा लिखा आता है तो आप ये सब चीज़ें लिख सकते हैं। तो पहला आता है पार्टिसिपेशन, नाम से ही पता लग रहा है भागीदारी। तो जब एक गुड गवर्नेंस की बात आती है तो यहाँ पे पार्टिसिपेशन आता है सभी का, ठीक है, वो चाहे किसी भी जाति से, ठीक है, धर्म से बिलोंग करता हो, किसी भी कास्ट से, रिलीजन से बिलोंग कर रहा है, ये मैटर नहीं करता है। और सभी के पास फ्रीडम होना, फ्रीडम होना चाहिए, ठीक है, सभी के पास क्या है, फ्रीडम होना चाहिए, राइट टू फ्रीडम होना चाहिए। फिर आता है दूसरा हमारा रूल ऑफ लॉ। तो यहाँ पे जब एक गवर्नमेंट, ठीक है, अब वो उसका जो शासन है वो कैसा है, वो अच्छा है। गुड गवर्नेंस का मतलब क्या है कि गुड गवर्नेंस को इम्प्लेंट करने के लिए कि जो लीगल फ्रेमवर्क है, भाई जो देश में कानून बनाया जा रहा है, कानून का जो ढांचा है वो कैसा होना चाहिए, निष्पक्ष रूप से लागू होना चाहिए, ठीक है। किसी के साथ पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए, इम्पार्शियल होना चाहिए कि यानी कि लो जो रिच क्लास है उसके लिए जो है लॉ अलग हैं, पुअर क्लास के लिए लॉ अलग हैं, ठीक है। भाई अगर किसी ने कोई क्राइम किया है, अगर उसमें जो सज़ा है वो दस साल की है, अब वो चाहे रिच है या पुअर है, ये मैटर नहीं करता। अगर उसने वो जो है क्राइम किया है, अगर उसमें दस साल की सज़ा है तो वो दस साल की सज़ा उसे मिलेगी, ठीक है। इम्पार्शियल होना चाहिए, पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए। फिर ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, तो गवर्नमेंट जो भी पॉलिसी लेके आ रही है उसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, भाई वो इन्फॉर्मेशन की गारंटी दे कि जो भी पॉलिसी है वो सब तक उसकी पहुँच हो, स्पेशली उन लोगों के लिए कि जो पॉलिसी बनाई जा रही है उनको प्रभावित हो, ठीक है। मान लीजिए कोई रोज़गार के लिए कोई योजना बनाई गई है और लोगों को पता ही नहीं है भाई रूरल एरियाज़ के लिए, तो रूरल एरियाज़ के लिए अगर कोई रोज़गार की कोई पॉलिसी बनाई गई है कि भाई आपको जैसे एम जी नरेगा हमने पढ़ा है, सौ दिन का जिसमें रोज़गार दिया जाएगा, जब लोगों को पता होगा तभी तो उनको इस बारे में नॉलेज होगी, इस प्रोग्राम के बारे में, ठीक है। तो ये लाया गया है लोगों के, तभी तो वो उसको चीज़ में भाई अपने हक के लिए बोल पाएँगे। अगर उन्हें पता ही नहीं होगा कि भाई सौ दिन का सरकार रोज़गार दे रही है तो उन्हें कैसे पता चलेगा, ठीक है, रूरल एरियाज़ में। फिर आता है रिस्पॉन्सिवनेस, तो गवर्नमेंट जो गुड गवर्नेंस है उसको ऐसे इंस्टीट्यूशन के और प्रोसेस की नीड है कि भाई वो जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, हिंदी में बोले तो हम जो भी हितधारक हैं, ठीक है, उनको वो सेवा प्रदान करने का क्या करे, प्रयास करे भाई उसको। अब वो खाली एक गवर्नमेंट तो नहीं कर सकती ना, गवर्नमेंट क्या होती है, ग्रुप ऑफ पीपल होती है, बहुत सारे लोग होते हैं उसके अंदर, उससे मिलके गवर्नमेंट बनती है और वो सब मिलके क्या करते हैं, शासन करते हैं, ठीक है। अब उस शासन को गुड बनाना के लिए बहुत अच्छे क्या इंस्टीट्यूशन की और बहुत अच्छी प्रक्रिया की ज़रूरत है कि भाई सभी जो भी जितने भी लोग हैं देश में उनको एक रीजनल टाइम पे जो भी चीज़ की ज़रूरत है, जो भी सेवा उनको प्रदान करनी है वो कर सकें। फिर आता है कॉन्सेंसस ओरिएंटेड, तो इसके अंदर अगर हम बात करें कि यहाँ पे कि जब भी कोई डिसीजन लिया जा रहा है, ठीक है, कि भाई सभी की इच्छाओं को तो नहीं ले सकती सरकार, अगर कोई भी डिसीजन लिया जा रहा है भाई सभी को इच्छा को तो नहीं ले सकती, लेकिन ऐसा डिसीजन लेना चाहिए कि जो सब एक्सेप्ट कर सके और किसी के को हानि ना हो सके, ठीक है। फिर आता है हमारा इक्विटी और इंक्लूसिवनेस। सिक्स्थ आता है हमारा इक्विटी और इंक्लूसिवनेस। तो जो गुड गवर्नेंस होती है वो इंश्योर करती है कि कम्युनिटी में क्या हो, जस्टिस हो, न्याय हो, ठीक है, न्याय सुनिश्चित करता है, वो चाहे भाई कम्युनिटी सभी के लिए, ठीक है, जितनी भी कम्युनिटी है भाई उसमें सभी के साथ क्या होना चाहिए, न्याय होना चाहिए, सभी को सेम अपॉर्चुनिटी रहेगी, क्या किस चीज़ के लिए कि वो अपना जो वेलफेयर है उसको मेंटेन करके रख सकते हो और उसे इम्प्रूव कर सकें।
फिर ये हमारे लास्ट हैं सेवन्थ और एट्थ, इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी। तो भाई यहाँ पे जो जितनी भी डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है उसमें और जो भी उसके इंस्टीट्यूशन है वो इतने योग्य होने चाहिए कि वो ऐसे डिसीजन ले जिससे कम्युनिटी की जितने भी लोग हैं उनकी जो नीड्स हैं वो पूरी हो सके और सोसाइटी के जितने भी रिसोर्सेज हैं, ठीक है, उनका अच्छे से इस्तेमाल कर पाए गवर्नमेंट। फिर लास्ट है हमारा अकाउंटेबिलिटी। तो इसके अंदर क्या है, जितने भी इंस्टीट्यूशन इन्वॉल्व हैं गुड गवर्नेंस के लिए सरकार के साथ, ठीक है, या सरकार को हम बोले वो फुल रिस्पॉन्सिबल है पब्लिक के लिए कि वो उनके लिए क्या करेगा कि उनकी जो क्वालिटी है, सोसाइटी की जो क्वालिटी है इम्प्रूव करने में उनकी मदद करेगा। क्योंकि गुणवत्ता में जो सुधार लाना, समाज की गुणवत्ता में सुधार लाने की जो जिम्मेदारी है उसमें सुशासन को शामिल किया जाएगा। तो ये हमारा लास्ट था। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it, subscribe my channel. Thank you.